हाई गाईज इस टुटोरियल में हम लोग बात करेंगे बिट्वीन ऑपरेटर की ठीक है बिट्वीन ऑपरेटर स्लैक्ट वेल्यूस वितिन रेंज दे वेल्यूस केन बी नंबर्स टैक्स्ट और डेट पहला हम लोग देखते हैं बिट्वीन नंबर हम लोग कैसे इस रेंज को सेलेक्ट करते हैं तो संटेक्स का कुछ इस तरीके से है स्लैक्ट औल फ्रॉं टेबल नेम आप पार्टिक्र कॉलम को भी डिस्प्ले कर सकते हैं एस वी नो वैर कीवर्ड कॉलम नेम बिट्वीन वेल् तो यहां एंड का भी आप यूज कर रहे हैं ठीक है यहां एंड का यूज बिट्वीन में तो एंड का यूज होना ही है विकॉस दो लोगों के बीच इसका एंड की बिट्वीन में जो है उन सभी को आपको डिस्प्ले करना है एस्ट्यू आइड में देखिया है कि 6 और 8 के बीच में क्या है उसको आप डिस्प्ले कीजिए ठीक है लेकिन यहां 6 & 8 में क्या होता है कि यह 6 को और 8 को दोनों को इंक्लूड कर लेता है यानि कि 6,7,8 के टीनों के डेटा को डिस्प्ले करेगा यह अलग-अलग RDABMS सॉफ्ट्वेर में अलग-अलग तरीके से ट्रीट के जाता है किसी किसी में क्या होता है कि 6 & 8 को काउंट नहीं करता है सिर्फ इसके बीच में 7 उसी को डिस्प्ले करेगा लेकिन हम लोग जो यूज कर रहे हैं उसमें यह काउंट करता है यानि कि MySQL जो कि RDBMS से इसमें यह क 6 & 8 से 6 7 8 यह तीनों का डेट्टा हमें स्क्रीन उपर दिखाए देगा इसका हम लोग एक्जैम्पल कर लेगते हैं सो हमारे पास टेबल है यह फॉम्पल ना वेर इसके पत कॉलम नेम देते हैं स्ट यू नहीं स्ट यू नहीं है यहां इंप आईड है स्ट यू इंपाइजी इंपाइजी क्या है तो 101 से स्टार्ट है ठीक है इंपाइजी बिट्वीन 105 & 110 तो 105 से लेकर 110 इंक्लूडिंग 105 & 1010 जितने भी इंप्लोईज हैं सारे के टेट्टा हमें यहां आपट इसके उपर दिखाए देगे 105, 106, 107, 108, 109, 1010 हमें दिखाए दे रहा है तो पार्टिकुलर कॉलम को भी देख सकते हैं स्टार को हटा कर यानि के ओल को हटा कर सिर्फ अगर आप चाहते हैं कि इंप आईडी आपको दिखे या पिर इंप नेम दिखे और सिटी दिखे तो आप यह भी कर सकते हैं आपको इंटरप्रेस करना है और एक पर से वेर क्लास को यूज करना है यहां बिट्वीन 105 to 110 कि अपको सिर्फ वही डेटा मिलेगा आपको स्क्रीम पर इसको आपने स्लैट किया है यहां इसमें हम लोगों ने देखा कि बिट्वीन नंबर कैसे हम लोग डेटा रिट्रीव करते हैं आगे की वीडियो में बिट्वीन के और भी कॉंसेप्ट्स में लोग देखेंगे तिल राम थान्स पो वाचिंग